हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग एक्सरसाइज 31.1 पे हैं और यहाँ कह रहा है निम्नलिखित रैखिक असमिकाओं के निकाय को आलेखीय विधि से हल करें। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 7 से देखते हैं, क्योंकि पिछले वीडियो में क्वेश्चन नंबर 6 तक देख लिए थे। तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, दिए गए रैखिक असमिकाओं को रैखिक समीकरणों में बदलने पर क्या हो जाएगा, x plus y equal to में 6 और यहाँ हो जाएगा 7x plus 4y equal to में 28। यहाँ दो ऋणोत्तर व्यवरोध देख लीजिए, x is greater than equal to 0 and y is greater than equal to 0 दिया है। तो इसके लिए हम लोग अलग से नहीं लेंगे, क्योंकि हमें पता है कि इन दोनों का तात्पर्य है कि प्रथम पाद में वो हल क्षेत्र होगा। ठीक है, ये ध्यान रखना है, बस इतना ही, इन दोनों के लिए अलग से कुछ लेने की जरूरत नहीं है। चलिए हम लोग यहाँ पर दो चार्ट बना लेते हैं इनके हल के लिए। इन दोनों समीकरण के दो दो हल निकालेंगे ना कम से कम, तभी ना हम लोग इसका आलेख खींच पाएंगे। चलिए ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर हमने दो चार्ट बना लिए। अब देखो भाई, x y, x का 0 रखेंगे तो y का 6, y का 0 रखेंगे तो x का 6। यहाँ x y, चलिए x का 0 रखेंगे तो y आ जाएगा 7 और y का 0 रखेंगे तो x आ जाएगा 4। ठीक है, चलिए अब हम लोग इसके लिए इसका यहाँ पर ग्राफ लेते हैं। ठीक है, चलिए ध्यान से हम लोग यहाँ ले लेते हैं x अक्ष और इस पर ले लेते हैं हम लोग यहाँ y अक्ष। ठीक है, ध्यान से देखो, x, x dash, y और यहाँ ले लेते हैं y dash. Positive में लेने की जरूरत, नेगेटिव में कोई फायदा है नहीं। 1 2 3 4 5 6 7 तक मैक्सिमम गया है। 1 2 3 4 5 6 7। चलिए देखिए अब इसका आलेख पहले वाले के लिए x का 0 y का 6, ये हो जाएगा आपका 0 6, x का 6 y का 0। तो इन दोनों से होकर जाने वाली अगर हम लोग रेखा की बात करें तो वो कुछ इस प्रकार से हो जाएगी। और यह रेखा डॉटेड होगी कि डार्क, इसका पता हम लोग कहाँ से लगाएंगे, उस दिए हुए असमिका से। यहाँ सिर्फ लेस देन 6 करा है इसलिए ये रेखा डॉटेड हम लोग ले लेंगे। यह रेखा जो होगी डॉटेड होगी, उसको आप डॉटेड बना लेंगे, या आप डॉटेड ही खींचना स्केल रख के, मैं तो इसको डॉटेड बना दे रहा हूँ। ठीक है, आप डायरेक्ट डॉटेड ही खींचना।
ठीक है, चलिए अब इसके बाद देखिए दूसरा, देखिए दूसरे वाले के इसका समीकरण देते हैं x plus y equal to में 6 था। दूसरे वाले के लिए देखिए x का 0 y का 7, 0 7, x का 4 y का 0, x का 4 y का 0। ठीक है, तो इन दोनों से होकर जाने वाली जो रेखा होगी कुछ इस प्रकार से होगी। तो ये आपकी डार्क होगी क्योंकि वहां इक्वल टू का भी सिंबल है, देख लीजिए असमिका में यहाँ इक्वल भी है, लेस देन और इक्वल भी है। तो क्या है इसका समीकरण इस रेखा का, तो इस रेखा का है 7x plus का 4y equal to में 28, नहीं ना है जी। चलिए अब हम लोग 0 0 पर असमिका को चेक करते हैं ताकि हमें हल क्षेत्र पता चल सके। 0 0 पर असमिकाएं, ठीक है, देखिए क्या हो जाएगा। पहला वाला देखो, यहाँ 0 रखेंगे तो 0 plus 0 is less than 6, तो 0 6 से लेस देन है, बिल्कुल सत्य है। और यहाँ 7 इंटू में 0 प्लस 4 इंटू में 0 is less than equal to 28, देखिए 0 is less than 28, ये भी आपका सत्य है। तो दोनों रेखाओं के मूल बिंदु के तरफ, इधर के तरफ, और आपको पता है कि प्रथम पाद में लेना है क्योंकि एक व्यवरोध ये भी दिया है x is greater than 0 equal to 0 and y is greater than equal to 0, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही होगा हल क्षेत्र, यानी दोनों रेखाओं के इधर वाला क्षेत्र जो होगा, यह वाला क्षेत्र जो होगा, इसका हल क्षेत्र हो जाएगा। समीकरण निकाय का यह आपका हल क्षेत्र हो जाएगा। समझ गए। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए क्या कह रहा है, दिखाएं कि निम्नलिखित असमिकाओं का हल समुच्चय रिक्त समुच्चय है। तो चलिए हम लोग पहले इसका आलेख खींचेंगे तो पता चल जाएगा। हम लोग लिखते हैं दिए गए रैखिक असमिकाओं को रैखिक समीकरणों में बदलने पर क्या हो जाएगा, x plus 2y equal to में 3, दूसरा है 3x plus 4y equal to में 12, x equal to 0 and y equal to में 1। चलिए तो इन दोनों के लिए तो आसानी से खींच सकते हैं, इस दोनों के लिए हमें कम से कम इसके दो दो हल निकालने होंगे क्योंकि ये दोनों जो दिया है एक चर वाला रैखिक असमिका है, रैखिक समीकरण के रूप में हमने इसे व्यक्त किया है। चलिए ध्यान से देखिए, यहाँ ले लेते हैं x y, देखो ना x 0 रखेंगे तो y का 3/2 यानी 1.5, y 0 रखेंगे तो x का 3, x 0 रखेंगे तो y का क्या आ जाएगा 3 आ जाएगा, और y 0 रखेंगे तो ये 0 हो जाएगा, x का 4 आ जाएगा। चलिए अब हम लोग यहाँ पर आलेख बनाते हैं, ठीक है। चलिए ग्राफ ले लेते हैं। चलिए ध्यान से यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं x अक्ष और यहाँ ले लेते हैं y अक्ष। ध्यान से देखो, x, x dash, y, y dash, 1 2 3 4 काफी है, 1 2 3 4 काफी है। देखिए x का 0 y का 1.5, इधर ये बिंदु हो जाएगा 0 और 1.5 वाला, x का 3 y का 0, 3 0 ये हो जाएगा। तो इन दोनों से होकर जाने वाली रेखा जो होगी वो कुछ इस प्रकार से हम लोग खींचेंगे। अब पहले देख लो कि ये डॉटेड होगी कि डार्क होगी, तो यहाँ देखो ऊपर असमिका से पता चल जाएगा, ये भी डार्क होगी, ये भी डार्क होगी, सभी के सभी डार्क ही होंगे, ठीक है, क्योंकि इक्वल भी है और लेस देन ग्रेटर देन भी आपके पास उन सबों में दिया हुआ है, तो डार्क रेखा होगी। इसका समीकरण हम लोग यहाँ पे दिखा सकते हैं, x plus 2y equal to में 3। अब दूसरे वाले के लिए x का 0 y का 3, 0 और 3, x का 4 y का 0, ठीक है। चलिए इन दोनों से होकर जाने वाली जो रेखा हुई वो कुछ इस प्रकार से आएगी, ठीक है। चलिए ध्यान से देखिएगा, तो इसका समीकरण हम लोग यहाँ पे चाहें तो लिख सकते हैं। इसका समीकरण क्या है भाई आपका है 3x plus 4y equal to में 12। अच्छा x equal to 0, तो x equal to 0 यानी कि ये y अक्ष, ये y अक्ष ही जो है ना x equal to 0 का आलेख हो जाएगा, ये आपका x equal to 0 के लिए। अच्छा, और y equal to 1 का, तो y equal to 1 जो होगा यहाँ हो जाएगा, y equal to 1 ये हो जाएगा, ठीक है। अब चेक करते हैं असमिका का हल क्षेत्र कौन सा होगा, 0 0 पर असमिका, असमिकाएं चलिए एक एक करके चेक करते हैं। पहले इसको लिए देखते हैं। 0 plus 2 into 0 is less than equal to 3, यानी 0 less than equal to 3 है, बिल्कुल सत्य है। दूसरे वाले पे चेक करते हैं, 3 इंटू में 0 प्लस 4 इंटू में 0 is greater than equal to 12, यानी कि 0 is greater than equal to 12, ये असत्य है। तो देखिए पहला वाला सत्य हो रहा है, x plus 2y equal to ये वाला is less than equal to 3 वाला, ये वाला सत्य हो रहा है। तो ये सत्य हो रहा है तो इसके इधर, ठीक है, इसके इधर की बात हो रही है, समझे ना बात को, इसके इधर की बात हो रही है। अच्छा, ये असत्य हो रहा है तो इसके बाहर की बात हो रही है, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद क्या है, x is greater than equal to 0, यानी कि y x के इधर, फिर यहाँ पे y is greater than equal to 1, greater than equal to, और इसके बाहर। तो हमें उभयनिष्ठ भाग कहीं भी नहीं मिल रहा है, क्योंकि इसके इधर, इसके इधर, ये दोनों एक दूसरे के विपरीत ही हैं। इस रेखा के इधर और इस रेखा के इधर विपरीत हो जा रहा है, उभयनिष्ठ भाग नहीं मिल रहा है। असमिकाओं के हल से, असमिकाओं के आलेख से हल क्षेत्र नहीं मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, इसलिए असमिकाओं के निकाय के रिक्त हलों की संख्या रिक्त है, या फिर क्या पूछ रहा था, रिक्त हल समुच्चय रिक्त है, निकाय के हल समुच्चय रिक्त है, ऐसे लिख लेते हैं कि हल समुच्चय रिक्त है। समझ गए? तो ये आपका एक्सरसाइज कंप्लीट हो गया। फिलहाल इस वीडियो को यहीं तक रहने देते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आगे बात करेंगे। आपको हमारे 3 चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपके पास भारती भवन रविकांत सर, भारती भवन रविकांत सर और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे। इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे www.ravikantsir.in और यहाँ जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके PDF को डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जाके पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे। Thanks for watching the video. Comment करके जरूर बताएंगे कि हमारे चैनल्स के वीडियो आपको कैसे लगते हैं।